Hello everyone, how are you all? Welcome back to our YouTube channel Padhaku Junction. और आज हम class11 accounts का chapter1 start करने वाले हैं एंड chapter1 का नाम है introductiontoaccounting. And guys, ये जो पर्टिकुलर सब्जेक्ट है accounts, इवन पूरी कॉमर्स लाइन की अगर मैं बात करूँ, मैं बार बार यही चीज़ बोलती हूँ कि आपने 10th तक क्या किया वो मैटर नहीं करता। अब आप कैसे अपनी पढ़ाई में आगे बढ़ने वाले हो, कैसे आप पढ़ने वाले हो, आपका फोकस कैसा होगा, उस पर आपका पूरा फ्यूचर डिपेंड करता है। तो जितने भी अगर मैं बात करूँ accounts की या फिर इकोनॉमिक्स की या फिर बिजनेस स्टडीज़ की, ये तीनों सब्जेक्ट पूरे ऐसे हैं कि जिनके बारे में आपने 10th तक अभी तक कुछ नहीं पढ़ा, ये सब आपके लिए न्यू है। तो वन बाय वन तो आइए, आपके लिए अच्छी बात भी है कि आप एक नई शुरुआत इस पर्टिकुलर चीज़ में करने वाले हो। एंड 11th 12th का basics बहुत अच्छे से आपको आना चाहिए अगर आपको फ्यूचर में अच्छा ग्रोथ चाहिए, एक अच्छे करियर में आपको सक्सेसफुल अगर होना है तो 11th 12th जो बेस है ये बहुत मैटर करता है। ठीक है, अब बात करते हैं अपनी वीडियो की, यानी कि chapter1 introductiontoaccounting. इस पर्टिकुलर सेक्शन में अगर मैं बात करूँ, इस पर्टिकुलर चैप्टर में आप देखेंगे accounting का, आप इस पर्टिकुलर चैप्टर में ये सीखोगे कि भैया accounting होती क्या है। आपको भी नहीं पता होगा, एक रफ सेंस में शायद आप लेमन लैंग्वेज में बोल दो कि मैम जो बिजनेस के ट्रांजैक्शंस होते हैं उनको रिकॉर्ड करते हैं, उसे accounting बोलते हैं। चलो ठीक है, ये कॉमन सेंस में या फिर एक लेमैन बिल्कुल रफ सेंस में ठीक है। आज हम थोड़ा डिटेल में और रियल meaning की तरफ चलते हैं। इससे पहले कि मैं आपको accounting का meaning और डेफिनेशन समझाऊं, सबसे पहले हमें समझना जरूरी है ये वाला पार्ट। इस पार्ट में पेपर में आपके पास आ सकता है एट्रीब्यूट्स भी आ सकता है, कैरेक्टरिस्टिक्स भी आ सकता है, प्रोसेस भी आ सकता है। हमारा मेन मुद्दा ये प्रोसेस है। ये वर्ड आपको एग्जाम में कैरेक्टरिस्टिक्स भी लिख के दे सकता है, एट्रीब्यूट्स भी लिख के दे सकता है। हम सबसे पहले प्रोसेस ऑफ accounting समझेंगे। इसको भी समझने के लिए चलो एक एग्जाम्पल लेते हैं। अच्छा चलो, आप जो हो ना, आपका बिजनेस है जलेबी बनाने का, ठीक है। अब आपके बिजनेस में बहुत सारे ट्रांजैक्शंस होंगे। क्या क्या ट्रांजैक्शंस हो सकते हैं? आपने परचेज किया रॉ मटेरियल, जलेबी बनाने के लिए लोगे ना, जो भी उसमें सामान लगता है, तेल, घी वगैरह, आटा, मैदा, जो भी जिसकी भी बनती है, चीनी लोगे, उस आपने रॉ मटेरियल परचेज किया फॉर एग्जांपल 2000 का, ठीक है, ओके। दूसरा ट्रांजैक्शन क्या हुआ, आपने ना सैलरी पे करी, सैलरी पेड टू लेबर, जो आपके मिठाई बनाते थे, आपने उसको ना लेबर को 500 रुपये पे कर दिया। आपने क्या किया ना, परचेज करी अलमीरा और हाउस, ठीक है, वो आपने मान लो 1000 रुपए की परचेज करी। और ट्रांजैक्शन क्या हुआ, जो लेबर आपने रखा था ना, लेबर रिजाइन करके चला गया, रिजाइन भैया छोड़ के चला गया छोटू की भैया मैं अंकल मैं आपके पास काम नहीं करूंगा। लेबर ने क्या किया, रिजाइन कर, ठीक है। ये एग्जाम्पल आपका है, आपकी क्या है, जलेबी आप बनाते हो, ठीक है, जलेबी प्रोड्यूसर कह लो, जलेबी लेकर, ठीक है। अब क्या हुआ, अब देखते हैं। पहला ये बोलता है identification of financial transactions and events, यानी कि सबसे पहले मुझे आइडेंटिफाई करना है फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स को। इस पर्टिकुलर सेक्शन में दो चीज आपको ध्यान रखनी है, आप इन दोनों सेक्शन के लिए ले लो। सबसे पहले आपको ये देखना है कि पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन हुआ बिजनेस के लिए हुआ है, ठीक है। दूसरी चीज आपको क्या देखनी है, पहला आपने ये देख लिया कि ये पर्टिकुलर ट्रांजैक्शन बिजनेस के लिए हुआ है कि नहीं। सेकंड आप देखोगे कि क्या आप इसको मॉनेटरी टर्म्स में ला सकते हो कि नहीं, मेजर कर सकते हो कि नहीं, ठीक है। सबसे पहले identification of financial transactions and events, उसके बाद जो हमने आइडेंटिफाई कर लिए उसको हमें मेजर करना है, ठीक है। चलो ये दोनों फॉर्मूला हम पहले लगाते हैं। चलो पहला ट्रांजैक्शन परचेज रॉ मटेरियल 2000, अच्छा ये तो बिजनेस के लिए परचेज हुआ है, हाँ ये हम लेंगे। सैलरी पेड टू लेबर 500, ये भी क्या है, मॉनेटरी टर्म्स में भी है ये दोनों और बिजनेस के लिए ही है हमारे, अच्छा ठीक है इसको भी ले लो। परचेज अलमीरा फॉर हाउस, अच्छा ये मॉनेटरी टर्म्स में तो है बट अलमीरा घर के लिए परचेज की है, आपके बिजनेस में जरूरत नहीं थी, आपने अपने पर्सनल घर के लिए खरीदी है, ये ट्रांजेक्शन्स हम नहीं लेंगे। यानी हम इस पर्टिकुलर प्रोसेस में क्या कर रहे हैं, आइडेंटिफाई कर रहे हैं ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स को। लेबर रिजाइन कर गया, लेबर रिजाइन कर गया, ये बिजनेस ट्रांजैक्शन तो है बट लेबर अगर रिजाइन करके गया इसको हम मॉनेटरी टर्म्स में मेजर नहीं कर सकते, तो भैया ये भी ले नहीं पाएंगे। यानी ये बिजनेस वाला फॉर्मूला तो सेटिस्फाई कर रहा था बट मॉनेटरी टर्म्स में जो इसको हमें कन्वर्ट करना था ये नहीं हो पाया।
समझे आप? तो ये दो स्टेप आपके कवर हुए। आपने आइडेंटिफाई किया कि फर्स्ट, सेकंड एंड फोर्थ मेरा बिजनेस के लिए है, यस, बट मेजर करना है आपको आइडेंटिफाई ट्रांजैक्शन को, यस ये मेजरेबल है, ये मेजरेबल है, भाई ये तो मैं मेजर ही नहीं कर सकती, I don't know the amount जितना इम्पैक्ट हुआ उसके जाने की वजह से। मैं डायरेक्ट कुछ रिलेशन नहीं बना सकती कि उस बंदे के जाने की वजह से मेरा कितने का लॉस हुआ या क्या हुआ। इसीलिए यानी कि इसको मॉनेटरी टर्म्स में मैं क्लास मेजर नहीं कर सकती। ये दो स्टेप हो गए, ठीक है। अब यानी मेरे काम के दो ट्रांजेक्शन है, परचेज, ठीक है, और सैलरी पेड, ठीक है। सेकंड फर्स्ट किया, सेकंड किया, थर्ड आप रिकॉर्ड करेंगे। अब दो ट्रांजेक्शन हमें समझ आ गए, अब हम इसको क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे, recording. अब आपको एक नया वर्ड मैं देने जा रही हूँ, recording होती है जर्नल में, ठीक है। हम क्या करते हैं, ये जो ट्रांजेक्शन्स हमने आइडेंटिफाई किए, अब हम इसको रिकॉर्ड करेंगे। कैसे रिकॉर्ड करते हैं, अपकमिंग चैप्टर्स में हम देखेंगे। सारी चर्चा इस पूरी प्रोसेस के ऊपर है। इवन ये समझ लो 11th में आप ये पूरी प्रोसेस डिटेल में देखने वाले हो, ठीक है। उसके बाद आपने रिकॉर्ड कर लिया, आपने परचेज रिकॉर्ड कर ली, आपने सैलरी रिकॉर्ड कर ली, ठीक है। अब आता है क्लासीफाई। देखो जब आप रिकॉर्ड करते हो ना, तो जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं आप उसको जर्नल में रिकॉर्ड कर देते हो, बट classifying जो स्टेप है, classifying जो स्टेप है हमारा accountingprocess में, इसमें हम क्या करेंगे, परचेज को सेपरेट कर देंगे, सैलरी को सेपरेट कर देंगे, समझे। नेक्स्ट स्टेप क्या है, summarising. अब देखो एक तो परचेज हुई नहीं होगी पूरे बिजनेस में, तो हम देखो जितने भी ट्रांजेक्शन्स होते रहेंगे डे बाय डे हम जर्नल में डालते रहेंगे, ठीक है। फिर जर्नल से उसको क्लासीफाई करेंगे, परचेज का परचेज में, सेल्स का सेल्स में, सैलरी का सैलरी में, रिपेयर एंड मेंटेनेंस का रिपेयर एंड मेंटेनेंस में, ठीक है। कर लिए पूरे साल के कर लिए। उसके बाद हमारे पास टाइम आता है किस चीज का, हम उसको क्या करेंगे, समराइज करेंगे। summarising का मतलब क्या होता है बेटा, कंक्लूजन पर पहुंचना। कंक्लूजन कैसे, मान लो हमने परचेज जब अलग की तो मुझे पता लग गया मेरी टोटल परचेजेस पूरे साल में कितनी है, मुझे ये भी पता लग गया अच्छा इसमें से कैश परचेज कितनी है और उधार पे कितनी खरीदी है। सेल्स में मुझे पता लग जाएगा अच्छा ये तो कैश सेल्स है और ये हमारी क्रेडिट सेल्स है। उधार में सामान बेचना मतलब credit sales. Are you getting my point? उसके बाद फॉर एग्जाम्पल सैलरी मुझे पे करनी थी, उसमें से मुझे समझ आ जाएगा कितने को मैंने पे कर चुकी हूँ और कितना मुझे पे करना बाकी है। यानी एक समरी हमारे पास बन के तैयार आ जाएगी, कंक्लूजन आ जाएगा एट the end. उसके बाद अब देखो summarising जो होता है ना, इसमें तीन चीज होती है, मैं बता देती हूँ।
summarising, इसमें तीन चीज प्रिपेयर होती है, ये वर्ड भी आपको नए लगेंगे, ये पूरी प्रोसेस है। देखो सबसे पहले मैंने recording में बताया था क्या, जर्नल, ओके। सेकंड मैंने बताया था classifying, classifying में बनते हैं लेजर। हर एक जो भी अकाउंट है, मान लो हमारा परचेज है, सेल्स है, सबका अलग अलग लेजर बन जाएगा, ठीक है। उसके बाद जो summarising स्टेप है हमारा, उसमें हम बनाएंगे ट्रायल बैलेंस, उसमें हम बनाते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। ये आपको सब नया लग रहा होगा, टेंशन मत लो, पूरा यही पढ़ना है पूरे साल, बहुत अच्छे से और ध्यान से हम पढ़ेंगे। उसके बाद हमारा बनता है बैलेंस शीट, ये हो गया अपना, ठीक है। यानी कि आपको अब इस स्टेज पे summarising यानी कंक्लूजन स्टेज पे आपको काफी सारी चीजें पता लगी, मेरा प्रॉफिट क्या है, मेरा लॉस क्या है, मेरी at the end of the year उस पर्टिकुलर डेट पे मेरी बिजनेस की पोजीशन क्या है। आपको ये पर्टिकुलर चीज इस summarising स्टेप पे आपको पता लग चुकी है। Now analysis and interpretation, सिर्फ पता लगाने से कुछ नहीं होगा ना, अब मैनेजमेंट उसके बेसिस पे डिसीजन लेगी, उसका एनालिसिस करेगी। मुझे प्रॉफिट अगर मान लो पिछले सालों से बहुत ज्यादा जंप हुआ है तो क्यों हुआ है, क्या मैंने ऐसा किया, वो एनालाइज करेगी, है ना, उसको इंटरप्रेट करने की कोशिश करेगी। मान लो हमें लॉस हुआ तो क्यों हुआ, उसका रीजन निकालेगी। इंफॉर्मेशन हमारे आने के बाद ये जो स्टेप है डिसीजन मेकर्स के लिए है, वो उसको एनालाइज करेंगे, एनालिसिस करने के बाद उसे इंटरप्रिटेशन निकालेंगे कि भैया प्रॉफिट इतना ज्यादा हुआ तो क्या पर्टिकुलर खास चीज मेरे बिजनेस ने की, या क्या प्रोडक्ट मैंने लॉन्च किया जो मुझे इतना प्रॉफिट हुआ, लॉस हुआ तो उसका भी रीजन क्या है, कॉस्ट मेरी बढ़ी तो रीजन क्या है, कॉस्ट घटी तो क्या रीजन, वेरियस डिसीजंस होते हैं, वो एनालिसिस करके उसके बाद इंटरप्रेट किया जाएगा। एंड communicating, किसको कम्युनिकेट करना, जितने भी हमारे बिजनेस में इंटरेस्टेड पार्टीज है उसको हमें अपने रिजल्ट क्या करने पड़ते हैं, कम्युनिकेट। अब बोलोगे आप इंटरेस्टेड पार्टीज कौन कौन सी होती है? सबसे पहले तो भैया ऑनर, जिसका बिजनेस है वो इनमें बहुत ज्यादा इंटरेस्टेड होगा प्रॉफिट एंड लॉस जानने में, फिर इंटरप्रिटेशन करने में, किससे बढ़ा किससे घटा, तभी तो उसको मोटिवेशन मिलेगा आगे कैरी ऑन करने का। अब इन्वेस्ट भी कुछ लोग करते हैं हमारे बिजनेस में, मान लो 20,000 मेरे अंकल ने दिए थे बिजनेस में, भैया वो भी तो इंटरेस्टेड है, वो भी तो कहेंगे भैया 20,000 तो मैंने दिए थे तेरे को, है ना। तो these are what we call interested parties, उन्हें हमें रिजल्ट कम्युनिकेट करने पड़ते हैं। Are you getting my point? आपको I hope ये पूरा समझ आ गया होगा जो मैंने बताया। ये हमारी पूरी प्रोसेस होती है। फिर से सोचो, याद करो, सबसे पहले identification of financial transactions and events, फिर उसको मेजर करेंगे, then recording, classifying, summarising, analysis and interpretation, and last step is communication. Okay, अब meaning पढ़ते हैं।
अब जब आप meaning पढ़ोगे आपको समझ आएगा। Accounting is the art of recording, पहली प्रोसेस का step, classifying, summarising in a significant manner and in terms of money. Money मतलब वही मेजर करना, क्योंकि पैसे में ही चाहिए। जिस भी ट्रांजैक्शन को हम मनी की टर्म्स में कन्वर्ट नहीं कर सकते, उसको हम accounting में भी रिकॉर्ड नहीं कर सकते, क्योंकि accounting का डायरेक्ट लिंक है मॉनेटरी आइटम से। ओके, किसको रिकॉर्ड करेंगे भैया? ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स को, which are in part at least of a financial character, यानी फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस है, and interpreting the results thereof. यानी कि जो पूरी प्रोसेस हमने अब तक पढ़ी है ना, वो पूरी प्रोसेस ही हमने उसको वर्ड्स में पिरो दिया। फिर से पढ़ते हैं, accounting is an art. Art तो है ही, क्योंकि देखो accounting में क्या है, हर बंदा अपने तरीके से करता है। ऑल्दो एक स्टैंडर्ड फॉर्मेट तो है कि आपको ऐसे करना है, बट कुछ कुछ चीजें जहाँ पे हमें it's kind of art, जहाँ पे चेंजेस हो जाते हैं, क्रिएटिविटी वाला पोर्शन है। ऑफ recording, classifying, summarising, ये हम स्टेप्स पढ़ के आए, recording, classifying, summarising. Okay, in a significant manner and in terms of money. Classify, summarise सब कुछ करेंगे, और कब किस फॉर्म में करेंगे? मॉनेटरी टर्म्स में करेंगे। किसको? ट्रांजैक्शंस एंड इवेंट्स को, जो कि फाइनेंशियल नेचर के है, फाइनेंशियल कैरेक्टर के है, और उसके बाद हम क्या कर देंगे? रिजल्ट्स को इंटरप्रेट कर देंगे। Are you getting my point? ये डेफिनेशन दी है American Institute of Certified Public Accountant. Meaning and definition हमारा कवर हो गया। आपको कोई भी डाउट आए आप प्लीज कमेंट बॉक्स में लिखिए, कुछ रिपीट करना हो श्योर हम नेक्स्ट क्लास में उस चीज़ को ध्यान में रखेंगे। और आप लोग पूरे फोकस के साथ लगे रहिए, और हम लोगों का भी टारगेट यही है कि आपको सेटिस्फेक्शन हम दे पाए, नो आपके कॉन्सेप्ट हम क्लियर कर पाए। ओके, सो हमने अभी प्रोसेस सीख लिया, ठीक है, हमने पूरा प्रोसेस सीखने के बाद meaning देख लिया। अब चलते हैं ऑब्जेक्टिव्स। देखो दोनों का ऑब्जेक्टिव पर्पस क्या होता है accounting का, फंक्शंस भी वही है, सेम है, ठीक है। ऑब्जेक्टिव्स और functionsofaccounting. सबसे पहले यार accounting IQ, हमें रिकॉर्ड्स मेंटेन करना है ना, हम याद तो सब कुछ रख नहीं सकते, तो टू रिकॉर्ड, मेंटेन रिकॉर्ड करना, यानी कि जितने भी रिकॉर्ड्स होते हैं बिजनेस के उसको मेंटेन करना है accounting रिकॉर्ड्स को, that is my one of the objectives. फिर उसके बाद एक मिनट, उसके बाद सेकेंड हमारा है डिटरमाइनिंग प्रॉफिट एंड लॉस। ये तो मैंने आपको बताया ही कि हम बिजनेस में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं।
जिससे हमें हमारे बिजनेस ने उस पूरे साल में क्या बनाया, क्या क्या प्रॉफिट कमाया, क्या लॉस इनकर किया, ये सब चीज़ें हमें इस पर्टिकुलर स्टेप में पता लग जाती है। फिर डिटरमाइनिंग फाइनेंशियल पोजीशन, ये भी हमारा ऑब्जेक्टिव है, क्योंकि हर बिजनेसमैन को प्रॉफिट चाहिए होता है कि भैया प्रॉफिट बताओ मैंने क्या कमाया, उसके बाद मुझे ये बताओ यार मेरी बिजनेस की पोजीशन क्या है। तो पोजीशन बताता है बैलेंस शीट। ये सारे वर्ड्स आपको नहीं लग रहे हैं, कोई बात नहीं, धीरे धीरे हम सीखेंगे। ये जस्ट एक काइंड ऑफ accounting से आपको रूबरू करा रही हूँ, तो इसमें ज़्यादा मत सोचना कि मुझे रिटेन नहीं हो रहा, ये नहीं हो रहा, वो नहीं हो रहा। विद the time आपको सब चीज़ें समझ आने लगेगी। फैसिलिटेटिंग मैनेजमेंट, मैंने आपको बताया था ना, जब accounting डेटा हमारे पास बन के आ जाता है, trial balance, profit and loss account, balance sheet, इसके बाद हम डिटरमाइन कर पाते हैं, काफ़ी सारे हम डिसीजंस ले पाते हैं। मैनेजमेंट कौन होती है? मैनेजमेंट एक बिजनेस में डिसीजन मेकर होती है, जिसके हाथ में डिसीजन होता है। तो फैसिलिटेट का मतलब हेल्प करता है मैनेजमेंट को, है ना। accounting रिकॉर्ड्स अगर अच्छे से प्रिपेयर हो जाते हैं तो मैनेजमेंट को हेल्प मिलती है। Providing accounting information to the users, मैंने आपको यही बताया था कि हमारे बिजनेस में काफ़ी सारे इंटरेस्टेड यूजर्स हो सकते हैं, वो कोई भी हो सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहले तो ऑनर ही इंटरेस्टेड है, उसके बाद अगर मान लो आपने किसी से लोन लिया है तो वो भी इंटरेस्टेड होगा, वो बोलेगा भैया तूने मेरे से लोन लिया है, कल को तू रीपे अगर ना कर पाए तो फिर मैं तो फंस जाऊंगा, तो भैया मुझे भी दिखा तो प्रॉफिट प्रॉफिट कमा रहा है कि नहीं, है ना। तो वो accounting जो वो हमारे इंटरेस्टेड यूजर्स है, तो एक मेरा ऑब्जेक्टिव ये भी है कि मैं अपने accounting इंफॉर्मेशन यूजर्स को प्रोवाइड करवा पाऊँ ताकि मेरा लोन बना रहे। उसके बाद 6, प्रोटेक्टिंग बिजनेस एसेट्स। ऐसा क्यों लिखा है? देखो, जब हम बिजनेस में accounting जब आई तो हर जो ट्रांजैक्शन होता है, कुछ भी आप छोटा बड़ा जो परचेज करके लाते हो उसका प्रॉपर रिकॉर्ड मेंटेन होता है, प्रॉपर उसको एक सिस्टमेटिकली उसको रिकॉर्ड किया जाता है। तो कल को कोई चोरी होगी, कुछ मिलेगा नहीं, डैमेज होगा तो आपको पता लगेगा, क्योंकि आप प्रॉपरली रिकॉर्ड रख रहे हो। जिस चीज़ का रिकॉर्ड नहीं रख रहे हो वो कल परसों तरसों आपके माइंड से स्किप हो सकता है, बट वंस you recorded वो स्किप नहीं होगा क्योंकि आपने उसको रिकॉर्ड कर लिया। तो इससे क्या हो सकता है, आपके बिजनेस के एसेट्स भी प्रोटेक्ट हो सकते हैं। ओके, अपने ऑब्जेक्टिव पढ़ लिए, अब हम चलते हैं एडवांटेजेस पे कि फायदा क्या है, वो तो आप खुद बताओ कि कितने फायदे हैं। सबसे पहले देखना पॉइंट नंबर 3, रिप्लेसेस मेमोरी। मैंने आपको बताया accounting क्यों आई, भैया सब कुछ याद थोड़ी रख सकते हो, मैं तो नहीं रख सकती, आप भी नहीं रख सकते, आपको खुद नहीं पता होगा परसों परसों दोपहर में आपने क्या खाया था, और जो खाया था तो मुझे कमेंट में जरूर बताना, है ना। देखो हमें नहीं याद रहता, चलो मैं मानती हूँ कुछ बच्चों को ये याद होगा कि परसों उन्होंने दोपहर में क्या खाया था। मैं पूछूं परसों से 2 दिन पहले आपने दोपहर में क्या खाया था, आपको नहीं याद आएगा। याद भी आ गए तो मैं कह रही 2 दिन और पीछे चले जाओ, कभी ना कभी तो आपकी मेमोरी स्टॉप हो जाएगी ना।
बिजनेस में तो भैया कब से बिजनेस चल रहे हैं, अगर accounting फॉलो ही नहीं करते, सबको सोचते कि दिमाग ही रिटेट कर लेगा, तो वो कभी भी एक्यूरेट रिजल्ट पे पहुंच ही नहीं पाते, उन्हें पता ही नहीं लगता क्या प्रॉफिट हो रहा है क्या लॉस हो रहा है। इसीलिए accounting is important. तो सबसे पहले मेमोरी रिप्लेस कर देती है, यानी कि रिकॉर्ड कर लिया तो अब याद रखने की जरूरत नहीं है। ओके, ये हमने पॉइंट कवर कर लिया। असिस्टेंस टू मैनेजमेंट, मैंने आपको बताया कि accounting इंफॉर्मेशन जब हमारी रेडी हो जाती है उसके बेसिस पे मैनेजमेंट काफ़ी सारे डिसीजन लेती है। क्या डिसीजन ले सकते हैं कि सेल प्राइस क्या रखे, प्रॉफिट हो रहा है तो आगे इसको कहाँ इन्वेस्ट करे, there are lot of things. अगर लॉस हो रहा है तो क्यों लॉस हो रहा है, क्या इंप्रूवमेंट मैं अब आगे कर सकती हूँ, यानी कि मैनेजमेंट को इन्फॉर्मेशन मिल जाती है। फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन अबाउट बिजनेस, यार हमें भी तो पता लग जाता है, एक बिजनेस की फाइनेंशियल इंफॉर्मेशन रेडी हो जाती है कि मेरे बिजनेस के हालात कैसे है, पोजीशन कैसी है, मैं प्रॉफिट में हूँ, लॉस में हूँ, ये सब चीज़ें मुझे कौन बताता है? accounting. ये ना हो तो मुझे पता ही नहीं लगेगा। यानी कि जो फर्स्ट है financial information about business, of course assistance to management. Assistance का मतलब क्या होता है आपको पता होगा, हेल्प, मैनेजमेंट को हेल्प मिल जाती है। मेमोरी रिप्लेस करता है। फैसिलिटेट कंपैरेटिव स्टडी, देखो जब हम accounting में आगे चलेंगे तो आप देखोगे जनरली ये कॉन्सेप्ट है, हम accounting एक एक साल की करते हैं, ठीक है। एक साल कंप्लीट हुआ फिर उसकी बुक्स को क्लोज किया जाता है, फिर नेक्स्ट ईयर होता है, फिर फिर से बुक्स राइट डाउन होती है वन बाय वन एंड फिर बुक्स को क्लोज किया जाता है जब वो साल खत्म हो जाता है। आपने फाइनेंशियल ईयर सुना होगा, फाइनेंशियल ईयर is what, 1 अप्रैल को फाइनेंशियल ईयर स्टार्ट होता है और नेक्स्ट ईयर के 31 मार्च को फाइनेंशियल ईयर क्लोज होता है। इससे जनरली इंडिया में फाइनेंशियल ईयर फॉलो होता है। 1 अप्रैल को आपकी बुक स्टार्ट होती है लिखनी, उसके बाद 31 मार्च को अपनी बुक्स को क्लोज करते हो। यानी इस पर्टिकुलर पीरियड के बारे में हम प्रॉफिट एंड लॉस निकालते हैं, अपनी पोजीशन निकालते हैं, बैलेंस शीट बनाते हैं। अब फॉर एग्जांपल मेरे बिजनेस को शुरू हुए 2 साल हो गए हैं, 2 साल की इंफॉर्मेशन मेरे पास है। पहले साल मैंने क्या किया, कितना प्रॉफिट कमाया, दूसरे साल मेरी पोजीशन क्या है, क्या प्रॉफिट कमाया। अब अगर मेरे पास accounting रिकॉर्ड है तो भैया मैं कंपैरेटिव स्टडी कर पाऊंगी ना कि पिछले साल अगर ज़्यादा प्रॉफिट हुआ, इस साल कम हुआ, तो रीज़न क्या है वो ढूंढ पाऊंगी मैं। अगर मैं इंफॉर्मेशन ही नहीं है तो मैं कैसे कर पाऊंगी। यानी कि accounting हमें कंपैरिजन करने में हेल्प करता है। Got my point? Okay. Facilitates loan. जब भी आप बैंक के पास जाओगे, आप एक नॉर्मल सा केस ले लो, आपके पापा से आप पूछना कि उन्होंने अगर लोन लिया होगा तो जब बैंक में लोन के लिए जाते हैं तो वो पूछते हैं कि भैया आप ITR भरते हो। अब आप बोलोगे ITR क्या होता है, आपने शायद ये वर्ड सुना हो। ITR is what? ITR is income tax return. Income tax return में क्या होता है कि हमने पिछले पूरे साल में क्या कमाया उसका एक हिसाब किताब हम गवर्नमेंट को बना के देते हैं।
ठीक है, जब भी आप बैंक के पास जाते हो तो बोलते हैं अच्छा पिछले 3 साल की आयकर दे दो हमें, क्योंकि वो एक काइंड ऑफ प्रूफ है हमारे इनकम का ना। ऐसे ही जब एक बिजनेसमैन को लोन लेना होता है तो बोलते हैं यार अपने रिकॉर्ड्स तो दिखाओ, कैसे प्रॉफिट कमा रहे हो, कितना कमा रहे हो, आपके पास कितने असेट्स है, क्या पोजीशन है आपकी। वो आपके accounting इन्फॉर्मेशन को देख के आपको लोन सैंक्शन करेगा। आप हवा में बोलेगा नहीं बहुत प्रॉफिट में है, बोला कितने भैया, बहुत प्रॉफिट में है। वो बोलेगा भाई साहब कितने, अरे नहीं है भैया बहुत प्रॉफिट में है, वो दे देगा आपको लोन? नहीं, उसको फिगर चाहिए। वो कहाँ से आएंगे? अगर मेरा accounting इंफॉर्मेशन, accounting डेटा पूरा रेडी है तो ये सारे इंफॉर्मेशन मैं दे पाऊंगी। Are you getting my point? Okay, next, evidence in court. अब देखो फॉर एग्जाम्पल <clears throat> मैं अपना बिजनेस रन कर रही हूँ, मान लो मेरे वेंडर ने या किसी ने मुझ पर केस कर दिया, अगर मेरी बुक्स ऑफ accounts रेडी नहीं है, मेरे पास कुछ हिसाब किताब नहीं है, तो भाई मैं कैसे प्रूव कर पाऊंगी अपना पॉइंट? बट अगर मेरे पास सारा का सारा डेटा रेडी है, मेरी पूरी accounting इंफॉर्मेशन रेडी है, तो वो पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन दिखा के, ये सब चीज़ें दिखा के मैं कोर्ट में एज ए एविडेंस उसको दिखा सकती हूँ। Are you getting my point? Next, facilitate settlement of tax liabilities. अब देखो जैसे कंपनीज है, फॉर एग्जांपल आप किसी भी कंपनी का नाम ले लो, मान लो इन्फोसिस लिमिटेड, कितनी बड़ी कंपनी आपको पता है, है ना, सेकंड लार्जेस्ट IT company है। तो इन्फोसिस लिमिटेड का अगर मैं एग्जांपल लूँ, इस पर जीएसटी एप्लीकेबल है, तो जीएसटी एप्लीकेबल, अरे भैया जैसे ना जीएसटी लॉ होता है, जीएसटी एक्ट, उसमें लिमिटेशंस होती है कि इस लिमिट को क्रॉस करने के बाद आप इस एक्ट में कवर हो जाओगे, फिर आपको जीएसटी पे करना पड़ेगा, आप कस्टमर से कलेक्ट करोगे एंड then आप हमें गवर्नमेंट, यानी आप गवर्नमेंट को पे करोगे, है ना। अब आप ये बताओ इन सब के ऊपर जिसके पास एप्लीकेबल है, अब उसको accounting ही नहीं करता, उसे कैसे पता लगेगा उसका करेक्ट जीएसटी कितना, उसने कलेक्ट कितना किया, गवर्नमेंट को कितना देना है। यानी कि accounting जो है ना हमें हेल्प करती है टैक्स लाइबिलिटी को सेटल करने में। जो भी टैक्स की लाइबिलिटीज, लाइबिलिटीज का मतलब क्या होता है, आप ये बोलोगे मैम लाइबिलिटीज क्या होता है, वैसे आगे हम पढ़ेंगे चैप्टर 2 में, मैं आपको बता देती हूँ। It's a kind of obligation. आपको अगर किसी को पैसा देना है मतलब यानी कि ये आपके लिए लाइबिलिटी है, जहाँ पे भी ऑब्लिगेशन है वो वर्ड आपके लिए लाइबिलिटी माना जाएगा। यानी कि जितनी भी टैक्स की लाइबिलिटी, यानी गवर्नमेंट को आपको टैक्स पे करना है, उसको सेटल करने में हमें accounting हेल्प करती है। क्योंकि accounting अगर हम रेगुलर कर रहे हैं तो हमें प्रॉपर डेटा मिल जाएगा, अच्छा इतना जीएसटी मैंने कलेक्ट किया था, इतना जीएसटी मैंने पे किया है, मुझे इतना नेट गवर्नमेंट को पे करना है। ये सब चीज़ें आपको थोड़ी सी टिपिकल लग रही होगी, बट don't worry, सब चीज़ें समझ आएंगी। आप जस्ट फोकस के साथ इन क्लासेस को देखिए, और इन केस आपको कोई भी कोई भी डाउट आता है, कंफ्यूजन है, आप श्योर कमेंट में लिखो, मैं उसको ट्राई करूंगी 100% के रिजॉल्व वो चीज़ हो जाए। इवन कमेंट में पॉसिबल होगा तो कमेंट में करूंगी, नहीं तो नेक्स्ट क्लास में उस चीज़ को मैं प्रॉपरली डिस्कस करूंगी आपसे वापस। Are you getting my point? Okay. Next, helpful in decision making. ये देखो, ये जो दो पॉइंट है ना, ये इंटरलिंक ही है, सेकंड और eighth. Assistance to management helpful in decision making. देखो मैनेजमेंट जो होते हैं वही डिसीजन मेकर्स होते हैं, उन्हें ही डिसीजन मेकिंग करनी पड़ती है, तो उन्हें हेल्प करती है। ये दोनों पॉइंट इंटरलिंक है। Are you getting my point? Okay. अब हम लास्ट, आज की क्लास का लास्ट टॉपिक पढ़ते हैं। देखो, लिमिटेशंस ऑफ accounting. अब आप सोचो कि accounting के फायदे तो हमने पढ़ लिए, क्या accounting में कोई कमी नहीं है? ऑफ कोर्स कमी है। क्या कमी है? अब अच्छा, मैं अगर ऊपर की आपसे बात करूं, अगर मैं आपको बोलूं ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल, लेबर रिजाइन कर गया, ये बिजनेस से रिलेटेड ट्रांजैक्शन तो है, इवेंट तो है, बट ये बताओ क्या हमने इसको accounting में रिकॉर्ड किया? नहीं। क्यों नहीं किया? क्योंकि ना हम इसे मॉनेटरी टर्म्स में क्लासीफाई नहीं कर पा रहे थे। बट क्या आपको क्या लगता है कि अगर कोई लेबर मुझे छोड़ के जाएगा, वो जलेबी वाली दुकान को अगर वो लेबर छोड़ के जा रहा है, नुकसान तो पक्का कुछ ना कुछ हुआ होगा, एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, तो जब तक उसके रिप्लेसमेंट नहीं आती या वो स्केल जैसे जितना जल्दी वो बना पाता था नया नहीं बना पा रहा, मतलब कुछ भी सिनेरियो हो सकता है, कुछ भी केस हो सकता है, बट हम ये नहीं बोल सकते कि उसके जाने से हमें कुछ भी फर्क नहीं पड़ा होगा, बट हमने तो रिकॉर्ड ही नहीं किया। ये accounting में कमी है ना। देखो यही पॉइंट्स है जो हमें डिस्कस करने हैं। देखो अगर मैं बात करूं इसकी, accounting ignores the qualitative elements, यानी कि जितने सिर्फ क्वांटिटेटिव यानी कि मॉनेटरी टर्म्स में, यानी कि पैसों की टर्म्स में जिनको हम मेजर कर सकते हैं, सिर्फ वही ट्रांजैक्शंस, वही इवेंट्स को हम accounting में कंसिडर करते हैं। बट जो क्वालिटेटिव हो गए यानी कि नॉन मॉनेटरी, जिसको मॉनेटरी में नहीं कर सकते, उसको हम इग्नोर कर दे, बट करते हैं accounting में क्वालिटेटिव, यानी कि वो जो अभी देखा था ना कि लेबर मेरा रिजाइन करके चला गया, तो रिकॉर्ड ही नहीं हुआ। This is the limitation. Limitation का मतलब क्या, मैं हिंदी में लिख रही हूँ, कमियां है accounting में अभी। Okay, next, accounting is not fully exact. क्यों? Estimates also have to be made. जब आप आगे चैप्टर्स में चलोगे तब आप देखना कि काफी सारे एस्टिमेट्स, जजमेंट हम जगह जगह यूज करते हैं। एक एग्जाम्पल मैं आपको देती हूँ। जब भी हम कोई असेट परचेज करते हैं, आप बोलोगे असेट क्या होता है, चलो अभी एग्जाम्पल ले लेते हैं, अभी क्लासेस में हम बहुत डिस्कस करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल आपने कोई लैंड खरीदा, लैंड छोड़ो, बिल्डिंग खरीदी, पूरा लैंड बिल्डिंग आपने खरीदा, बिल्डिंग आपने खरीदी है या फ्लैट आपने खरीदा है, ठीक है। अब आप क्या है उस फ्लैट को उसके परचेज प्राइस पे रिकॉर्ड कर दोगे अपनी बुक्स में, ठीक है। आप उसको परचेज जितना भी अमाउंट आपने पे किया उसको परचेज करने पे, उस अमाउंट पे आप उसको रिकॉर्ड कर दोगे, ठीक है। उसके बाद ना अब देखो जब बिल्डिंग यूज हो रही है, वो खराब हो रही होगी, ढल रही होगी, है ना, कुछ ना कुछ उसके अंदर रिपेयर मेंटेनेंस चाहिए होगा और विद the time उसकी वैल्यू भी कम होगी। तो हम ना बिल्डिंग जैसे है उसको हम विद the time जो कम हो रहा है तो हम इसकी लाइफ देख के चलनी पड़ेगी, यार कितनी लाइफ इसकी होगी। अरे आप खुद सोचो, आप अच्छा मोबाइल खरीदते हो, मोबाइल का एग्जाम्पल ज़्यादा बेस्ट रहेगा आपके लिए। आप जब मोबाइल खरीदते हो, मोबाइल मान लो आपने 10,000 का खरीदा, मैंने 10,000 का बुक्स में रिकॉर्ड कर लिया, तो मोबाइल की भी तो लिमिटेशन है ना, 1 साल, 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, पता नहीं कब तक चलेगा, आप कुछ कह नहीं सकते। बट हमें accounting में उसकी लाइफ को एस्टिमेट करना पड़ता है। अच्छा, वो हम मान के चलते हैं, जैसे एक बिजनेसमैन है, वो कहता है नहीं 3 साल ये चल जाएगा, वो 3 साल के हिसाब से अपनी बुक्स में उसको रिकॉर्ड करता है कि इसकी यूज लाइफ जो है वो 3 साल है। अब मान लो किसी के लिए 5 साल भी हो सकते हैं, कोई कहता है नहीं भैया 1 साल ही चलते हैं फोन, तो किसी के लिए 1 साल हो सकता है, कोई नहीं 6-6 महीने 6 महीने चलता है भाई बस, किसी के लिए 6 महीने हो सकते हैं। यानी कि एग्जैक्ट नहीं है कुछ चीजें यहाँ पे, क्योंकि ना कई जगह पे हम जजमेंट यूज करते हैं, एस्टिमेट्स यूज करते हैं। एस्टिमेट किस पे बेस्ड होते हैं? जजमेंट पे बेस होते हैं। Got my point? Next, accounting does not indicate the realizable value. अभी जैसे मैंने बात करी थी, मैंने अगर बिल्डिंग खरीदी, हो बिल्डिंग है, लैंड है, मैं इसको किस पे रिकॉर्ड करती हूँ? जब असेट्स हम खरीदते हैं तो हम उसको जनरली परचेज प्राइस पे रिकॉर्ड करते हैं। तो आप एक बात बताओ, 8 लाख रुपए का आपने कोई लैंड खरीदा, क्या वो 8 लाख का ही रहेगा 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल, 6 साल बाद? नहीं, वो तो बढ़ जाता है भाई। आपको कभी कभी तो 8 लाख से वो 80 लाख तक चला जाता है विद the time, 2 साल 3 साल में, 4 साल 5 साल में 8 से 80 लाख हो गया। बट आपकी बुक्स में तो आज भी 8 लाख पे आ रहा है, यानी कि आपकी accounting तो ठीक नहीं है। यानी कि देखो जो रियलाइजेबल वैल्यू है, जो आज के टाइम जो वैल्यू है, जो रियलाइज हम कर सकते हैं, अगर हम बेच दे तो जो हमें मिलेगा वो वैल्यू तो accounting इंडिकेट नहीं करता। Are you getting my point? ये थर्ड पॉइंट हमने अभी, एक मिनट, थर्ड पॉइंट अभी डिस्कस कर लिया। Accounting में लीड टू विंडो ड्रेसिंग। अब विंडो ड्रेसिंग क्या होता है? विंडो ड्रेसिंग का मतलब मैं हिंदी में लिख रही हूँ, बढ़ा बढ़ा कर दिखाना, आप क्या बढ़ा चढ़ा कर दिखाना। अच्छा, अब मैं आपको एक एग्जांपल देती हूँ। मान लो ना आपको बैंक से लोन चाहिए, हमने अभी पढ़ा था कि एडवांटेजेस ऑफ accounting दिखा देती हूँ, मैंने कहा आपको बताया था। देखो एडवांटेजेस ऑफ accounting हमने पढ़ा था, इसमें था ना, इसमें ये वाला पॉइंट अगर आप देखो फैसिलिटेट्स लोन्स, ठीक है, इस वाले पॉइंट से हम इसको अटैच करके देखते हैं। देखो आपके बिजनेस को लोन की रिक्वायरमेंट थी कि मुझे 8 लाख का लोन चाहिए, ठीक है। अब आप सोच रहे थे अरे यार मैं तो लॉस में हूँ, अगर मैं मतलब लॉस वाली बुक्स का बैंक को दिखाऊंगा तो बैंक तो मुझे 8 लाख का लोन देगा ही नहीं किसी भी कीमत पर। तो आपने क्या करा, accounts अपनी बुक्स के साथ छेड़छाड़ किया, सेल्स बढ़ा दी, परचेजेस कम कर दी, कुछ कॉस्ट हटा दी। आज से आपने accounts के साथ छेड़छाड़ करी। आपने क्या किया, आपने पहले आपके पास 2 लाख का माइनस में था, यानी कि आपका लॉस था, आपने क्या किया उसको 10 लाख के प्रॉफिट में कन्वर्ट कर दिया, हरकतें करके सब चेंज वेंज करके आपने क्या कर दिया, बढ़ा चढ़ा के दिखाया। और क्या ये आपके एक्चुअल फिगर है? नहीं। तो accounting में लोग ऐसे भी करते हैं, accounting में लीड टू विंडो ड्रेसिंग, यानी अपना काम निकलवाने के लिए या फिर शेयर प्राइस बढ़ जाए हमारे तो accounting से छेड़छाड़ कर देते हैं, जिसकी वजह से विंडो ड्रेसिंग की वजह से यूजर्स को गलत इन्फॉर्मेशन चली जाती है या कुछ चीज़ें मिस हैपन हो जाती है। Okay, next, accounting ignores effects of price level changes. अब आप बताओ मार्केट में इन्फ्लेशन है, 100 रुपये की जो वैल्यू 5 साल पहले थी, 5 इयर्स अगो, और 100 रुपये की वैल्यू जो आज है वो इक्वल तो नहीं है, है ना। विद the time inflation आती है, 100 रुपये में पहले ज़्यादा मिलता था, अब कम मिल रहा है, महंगाई आ रही है। बट इस पर्टिकुलर चीज़ को जो प्राइसेस चेंज हो रहे हैं accounting इग्नोर करती है। अगर आपने कोई चीज़ 100 पे खरीदी तो वो वहीं पे दिखेगी, उसके बाद वो उसका अगर इन्फ्लेशन की वजह से आज रेट 110 रुपये हो गए तो वो उसको रिकॉर्ड नहीं करती, 100 की आइटम 100 में दिखेगी accounts में। These are the limitations. और जितने भी पॉइंट्स मैंने आपको बताया सब कुछ इम्पोर्टेंट है, आप इसको अच्छे से रिवाइज करना वापस, तब आपको अच्छे से क्लियर होगा। आपको कहीं भी कंफ्यूजन है फिर से आप इस वीडियो को देखें, आपको रिवीजन में कोई दिक्कत आए फिर से आप इस वीडियो को देखें ताकि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो। इन केस आपको कोई पॉइंट नहीं समझ आ रहा फिर से देखने के बाद, ऑफ कोर्स आप मुझे कमेंट में डालिए, मैं 110% आपको रिवर्ट ज़रूर करूँगी। एंड इसका पार्ट 2 मैं जल्दी लेके आऊँगी, होपफुली कल मैं इसका पार्ट 2 भी अपलोड करूँगी एंड चैप्टर कंप्लीट करेंगे हम। तो thank you so much. And अगर आपको ये कंटेंट मेरा पढ़ाना सब आपको अच्छा लगता है, आपको समझ आ रहा है, तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी आप श्योर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, खुद भी सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए।
And we are so happy to help you. And हम लोगों के लिए भी मोटिवेशन है कि जितने लाइक्स आते हैं, जितने लोग व्यू करते हैं, हमें भी अच्छा लगता है। तो thank you one and all.